पहले अगर आप बैंक्स के पास जाते थे लोन लेने के लिए तो कम से कम 10 चक्कर लगवाते थे बैंक वाले आपको लोन देने के लिए। आज की तारीख में सब कुछ डिजिटल होता जा रहा है। हम लेके आए हैं आपके लिए एक Paisalo की कंपनी जो आज शेयर का स्प्लिट करेगी वन is to ten में, तो आपको ऑलमोस्ट 90% का फॉल दिखाई देगा। घबराने वाली बात नहीं है, हम बात कर रहे हैं Paisalo, easy loan digital way. इसमें जो आपके एक्स्ट्रा शेयर्स हैं, आज की तारीख में तो आपको सिर्फ एक ही शेयर दिखाई देगा, बट आपके नो एक्स्ट्रा शेयर आने वाले 7 दिनों के अंदर आपको डीमैट अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। तो जो गिरावट होगी वो बहुत जल्दी रिकवर होगी, इसको मत समझिएगा। और इसमें इनफैक्ट आपको प्रॉफिट भी है। आइए जरा समझाने की बात करते हैं कैसे इस खबर में आपके लिए प्रॉफिट है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कंपनी जो है लोन प्रोवाइड करती है, और अगर हम पिछले एक साल का रिटर्न देखें तो करीब 300% का रिटर्न दिखलाया है, 800 रुपए के आसपास इसका भाव चल रहा है। अगर कंपनी की बात करें इन पर्टिकुलर तो कंपनी करीब करीब यहां पर 15 लाख बोरोड सर्विस प्रोवाइड किए हैं, जिसमें से 4 लाख के आसपास वुमेन को इन्होंने लोन प्रोवाइड किया है। 10 अलग-अलग राज्यों में ये अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं और इनके पास 136 ब्रांचेस अवेलेबल हैं, जो कि डिजिटल आपको Jan Dhan bank account, Aadhaar card, mobile to process loan, और चाहे आपको फोन लेना है, चाहे आपको गाड़ी लेनी है, चाहे आपको बाइक लेनी है, जो चाहिए सबके लिए इमीडिएटली थ्री सी करके आपको बताते हैं लोन की एडवांटेज। अगर हम बात करें टोटल तो इन्होंने 26 मिलियन एसेट अंडर मैनेजमेंट है इनके लोन बुक में, करीब करीब 25 मिलियन लोन बुक है और रेवेन्यू 3 मिलियन के आसपास है इनका, जो एक काफी सटीक पैरामीटर है Paisalo. और अपनी दिल्ली की कंपनी है, चितरंजन पार्क में इन्होंने अपना रजिस्टर्ड ऑफिस बनाया हुआ है नई दिल्ली में। तो देखिए कंपनी अच्छी है, बट आपको क्या लेवल पर खरीदना है वो आपको समझना होगा, वो हम टेक्निकल व्यू बताएंगे। और लेटेस्ट खबर की अगर हम बात करें सबसे पहले तो कंपनी का जो रिजल्ट आया है इस क्वार्टर में, उसमें करीब यहां पर सेल्स जो है 6% के आसपास इंक्रीज हुई है 99 करोड़ के चलते हुए, पर जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो इनकी 600 करोड़ के आसपास इंक्रीज, 600% के आसपास इंक्रीज हुई है। 14 करोड़ इस क्वार्टर में इनको बहुत बढ़िया प्रॉफिट हुआ है, जो कि 2 करोड़ के कंपैरिजन में काफी तगड़ा इंपॉर्टेंट पैरामीटर रहेगा।
अगर नेट प्रॉफिट पूरे ईयर की बात करें तो 29% ग्रोथ किया है, जो कि एक हेल्दी ग्रोथ माना जाएगा। लोन सर्विस में लोग बाग अब फिर से कोरोना का इंपैक्ट खत्म होता जा रहा है और लोग बागों की जैसे जैसे जरूरत है, शादी में जरूरत है, घर में फाइनेंस की जरूरत है, तो वो सारी की सारी चीजें यहाँ डिजिटल मीडियम से फुलफिल कराने की कोशिश करते हैं। इन्होंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ भी अपनी पार्टनरशिप बनाई है, जो इनको और भी वाइडर रीच प्रोवाइड करती है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांचेस आपको पता है देश के नुक एंड कॉर्नर में है और ये इनके लिए इन्होंने साथ-साथ में यूको बैंक के साथ भी एक डिजिटल साइनिंग के लिए एग्रीमेंट साइन कर लिया है और ये एग्रीमेंट यहां पर साइन किया गया था मई 24 को। तो ये को लेंडिंग लोन रिलीज करेंगे। इसके अलावा इन्होंने पार्टनरशिप बैंक ऑफ बड़ौदा, आपको पता ही होगा Vijaya bank and Dena bank bank of Baroda में मर्ज हो गए हैं। ये सारे बैंक अब Paisalo का लोन भी प्रोवाइड करते हैं आपको। कॉर्पोरेट एक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है शेयर प्राइस के मूवमेंट के लिए। अब हमारे हिसाब से वॉल्यूम भी बढ़ेगा इस स्टॉक में और एक्शन भी आएगा। नए निवेशकों को बताना चाहेंगे कि इन्होंने stock split का अनाउंसमेंट किया है टेन इस टू वन के रेशियो में। हर एक शेयर पर आपको 10 शेयर हो जाएंगे और इसकी एक्स डेट है 30। अगर आपने ऑलरेडी इसके शेयर खरीदे हुए हैं तो आपको ये stock split मिलेगा, बट अगर आप आज यानी कि 30 जून या उसके बाद खरीदेंगे तो आपको नो फ्री शेयर नहीं मिलेंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। टैक्स कैसे बुक किया जाता है प्रॉफिट के अगेंस्ट, तो ये समझाते हैं। देखिए यहां पर एडवांटेज मिलेगा कि आपको नए शेयर तो मिलेंगे ही मिलेंगे, आपको प्रॉफिट भी होगा और साथ-साथ में आपको लॉस बुकिंग अपॉर्चुनिटी भी मिलती है। लॉस बुकिंग कैसे होता है, टैक्स बेनिफिट, जरा एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश करेंगे। मान लीजिए एक सिंपल एग्जांपल लेके चलते हैं और आप अपने भाव के हिसाब से इसको अकॉर्डिंगली कैलकुलेशन कर सकते हैं। किसी ने 800 रुपए के भाव में इसके 100 शेयर खरीदे हुए हैं तो आपका जो मूल निवेश हो गया वो 80,000 रुपए का हो गया है। 80,000 रुपए एज इट इज आपके निवेश रहेंगे, 80,000 एज इट इज, कोई चेंज नहीं होगा उसमें। बट आपके 100 शेयर की बजाय आपके पास अब 1000 शेयर हो जाएंगे, तो ये हर शेयर की कीमत 80 रुपए होगी, जिससे आपकी नेटवर्थ सेम रहेगी। बट ये आपको अपॉर्चुनिटी देगा, हर एक शेयर पर आप 720 रुपए का लॉस बुक कर सकते हैं। कैसे, देखिए समझिएगा। आपने जो 100 शेयर ओरिजिनल लिए थे, अगर वो आज या कल आप इसको बेच देते हैं तो आपकी जो परचेज प्राइस है वो है 800 रुपए की और जो आपका सेल प्राइस है वो है 80 रुपए का। तो जो आपको नेट लॉस है वो है करीब करीब 720 रुपए का। तो ये 720 रुपए का लॉस आप अपने किसी भी शॉर्ट टर्म के लॉसेस से एडजस्ट, प्रॉफिट से एडजस्ट कर सकते हैं, तो आपको नेट प्रॉफिट रहेगा यहां पर इस तरह से अगर हम देखा जाए तो।
अगर बात करें कि क्या होगी आगे की रणनीति, हमारे हिसाब से ये स्टॉक के लिए पॉजिटिव मोमेंटम ट्रिगर करेगा, क्योंकि नए निवेशक लोअर लेवल पर इसको खरीदने की कोशिश करेंगे। फंडामेंटली देखा जाए कंपनी पैंतीस हजार करोड़ की कंपनी है, तो आप चाहें तो अपने पोर्टफोलियो का अप टू फाइव परसेंट इसमें निवेश कर सकते हैं। ये आपको एडवांटेज देगा उस हिसाब से। डिविडेंड भी देते हैं और डेली वॉल्यूम जो है करीब सत्तर हजार शेयर हैंड एक्सचेंज होते हैं, जिसमें से चौवालीस परसेंट की डिलीवरी यहां पर होती है। तो उस हिसाब से फंडामेंटली सॉलिड कंपनी मानी जाएगी। अगर रेवेन्यू की बात की जाए तो देखिए ऑन एवरेज इनका रेवेन्यू तीन सौ पचास करोड़ के आसपास है पिछले पांच सालों में। एक चैलेंज जो है इनका जो डिजिटल लोन है वो ग्रोथ दो हज़ार इक्कीस में थोड़ी कम हुई थी, बट दो हज़ार बाईस में अब फिर से बढ़ गई है। पर जो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ की बात कर रहे थे शुरू में, वो इतनी ज्यादा एक्सपोनेंशियल ग्रोथ अभी तक इनकी दिखाई नहीं दी है। हो सकता है जैसे जैसे कोलैबोरेशन इनके बढ़ेंगे अदर अदर कंपनीज के साथ, वो धीरे धीरे इनको ग्राउंड रियलिटी पर अच्छे लोन और अच्छा रेवेन्यू प्रोवाइड करेगा। प्रॉफिट अगर देखा जाए तो दो हज़ार बाईस में हाईएस्ट प्रॉफिट मिला है कंपनी को उन्यासी करोड़ का, जो कि एक अच्छा मार्जिन प्रोवाइड कर रहे हैं सेल्स के अगेंस्ट। समझिए कैसे कह रहे हैं, देखिए आपके पास अगर हम मार्जिन बात करें दो हज़ार बाईस में तो इनके मार्जिन बीस परसेंट से भी ज्यादा है, जो इनको एक यूनिक पोजीशन पर लेके जाता है डिजिटल लोन की कंपनी के साथ में। डिजिटल लोन दे रही है और साथ साथ में higher margin, profitable margin provide कर रहे हैं। प्रमोटर की होल्डिंग चौवालीस परसेंट और एफ आई आई ने शानदार उन्नीस परसेंट की होल्डिंग रखी हुई है इस स्टॉक में। अगर एक चीज ध्यान रखिए, वर्ड ऑफ कॉशन, यहां पर मार्च क्वार्टर में प्रमोटर ने अपने इक्कीस परसेंट होल्डिंग को प्लज किया हुआ है, तो क्योंकि उनको यहां पर डेप्ट की थोड़ी सी चैलेंज है कंपनी को, इसलिए ये प्लज किया। डेप्ट के बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। अगर मेजर होल्डर की बात करें, अंतारा इंडिया एनर्जी फंड तेरह परसेंट आसपास, नोमुरा सिंगापुर लिमिटेड ओडीआई करीब दो दशमलव चार प्रतिशत, ये एफआईआई की कैटेगरी में इन्होंने निवेश किया है। अगर हम डीआई की बात करें तो SBI life insurance company, life insurance corporation of India यहां पर वन परसेंट के आसपास approximately, state bank of India बारह परसेंट के आसपास, और साथ साथ में कॉर्पोरेट बॉडीज और यहां पर तीन प्रतिशत के आसपास निवेश किया है। Zeal professional service private limited ने यहां पर अप्रोक्सीमेटली आपका एक दशमलव पांच प्रतिशत के आसपास होल्डिंग रखी हुई है। तो इस हिसाब से कंपनी के काफी बड़े डाइवर्सिफाई हैं और डिजिटल लोन आपको ऑनलाइन सर्विस के थ्रू प्रोवाइड कर रहे हैं। आइए जरा चलकर इस बिजनेस सेगमेंट की फाइनेंशियल एंड पीयर कंपैरिजन देखते हैं। Paisalo के कंपैरिजन में Paisalo की क्या प्रॉफिटेबिलिटी है फाइनेंशियल टर्म में और साथ-साथ में इसके पीयर का क्या कंपैरिजन चल रहा है अगर लाइक टू लाइक कंपैरिजन किया जाए।
तो प्रॉफिटेबिलिटी एक साल की परफॉर्मेंस देखें Stock market में सबसे ज्यादा रिटर्न इसी ने दिया है, करीब 31% का। अगर आप बजाज की बात करें, बजाज ट्विंस, तो माइनस एट परसेंट और छब्बीस परसेंट के आसपास रिटर्न दिखलाया है इन्होंने। मुथूट ने माइनस थर्टी थ्री परसेंट का रिटर्न दिखलाया है एक साल में। प्रॉफिटेबिलिटी 79 करोड़ की प्रॉफिटेबिलिटी है। यहां पर बजाज फाइनेंस बड़ी कंपनी है, इसलिए सबसे ज्यादा प्रॉफिट भी उसी के पास में है। प्रॉफिट पर 1000 करोड़ मार्केट कैप में यहां पर इनको इंप्रूव करना होगा, केवल दो के आसपास है। धीरे धीरे जैसे जैसे इनकी मार्केट कैप के अगेंस्ट इनकी सेल्स बढ़ेगी वो पैरामीटर भी इंप्रूव होगा, पर उसके लिए इनको सेल्स पर अच्छा काम करना होगा। डेप्ट इक्विटी रेशियो की बात की जाए तो ये 1.5 है, जिसकी वजह से इनके लेंडर्स को भी अपने होल्डिंग्स को प्लेज करना पड़ रहा है। फ्यूचर आउटलुक कंपनी का बहुत पॉजिटिव है हमारे हिसाब से। कंजम्पशन थीम है, जैसे जैसे लोग अपना लोन की डिमांड बढ़ेगी वैसे वैसे इनका प्राइस इंप्रूव होगा। इनके पास एडवांटेज है कि चीप लोन अवेलेबल है, तो ये अफोर्डेबिलिटी है इनको और भी लोन बुक को फर्दर ग्रो करने के लिए। प्रोडक्ट जैसे जैसे एनहांसमेंट करेंगे, इनोवेशन करेंगे, कस्टमर इंक्रीज होंगे और ये इनके पार्टनरशिप के साथ इनको गेन मिलता रहेगा। टेक्निकली आइए जरा चलकर इसका भाव देखते हैं और पता लगाते हैं कि क्या है कंपनी की आगे की रणनीति। बंद होते होते अगर हम यहां पर Paisalo के बारे में बात करें तो Paisalo बंद होते होते कल ये 799 पर बंद हुआ है। यहां पर अगर इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें Paisalo का, तो चार्ट के बेसिस पर इसने काफी अच्छा कंसोलिडेशन किया हुआ है। ये बात समझिएगा, देखिए जब भी कंपनी इस तरह का कंसोलिडेशन करती है वो कंपनी के लिए अच्छा माना जाता है। ये इसकी जो रेंज बनी है 710 के भाव से लेकर ऊपर करीब करीब 870 का रेंज इसने बनाया हुआ है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया पोजीशन है इसके लिए, जो इसको एक कंसोलिडेशन रेंज में लोअर लेवल पर बाय कर सकते हैं, ऊपर लेवल पर सेल कर सकते हैं स्विंग ट्रेड के रेफरेंस में, और ये इसको एक पॉजिटिव टेरिटरी में लेके जाएगा। अगर हम बात करें इसका बुलिंजर बैंड के बेसिस पर क्या हिसाब चल रहा है, तो बुलिंजर बैंड के बेसिस पर इसने काफी अच्छा मोमेंटम रखा है, बैंड ऑलमोस्ट फ्लैट है, यहां पर बैंडविड्थ करीब 9 के आसपास है, तो ये इसको आउटब्रेक के लिए अब ये तैयार है। यहां पर ब्रेकआउट के लिए ये बहुत अच्छा स्टॉक बन जाएगा। एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर तीनों पैरामीटर पर इसने बाय सिग्नल जनरेट करके रखा है, काफी कंसोलिडेशन के बाद बाय आया है, तो ये इसको सीरीज कंसेक्यूटिवली ऊपर लेके जाएगा। सुपर ट्रेंड ने बाय सिग्नल जनरेट करना शुरू कर दिया है और साथ साथ में आरएसआई का लेवल 58 है, जो कि एक न्यूट्रल जोन से स्लाइटली पॉजिटिव की तरफ इंक्लाइंड हो रहा है। अगर मैकडी को देखें तो मैकडी ने भी इसको बाय सिग्नल मेंटेन करके रखा हुआ है। अगर मूविंग एवरेज की बात करें तो मूविंग एवरेज इसका 50 डे मूविंग एवरेज 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे है, बट 200 मूविंग एवरेज का डायरेक्शन अपवर्ड है, तो ये छोटा सा डिप है जो इसको खरीदने के लिए एक अच्छी पोजीशन बना सकता है। जैसे जैसे प्रोडक्ट बढ़ते जाएंगे रेवेन्यू बढ़ेगा, पैट बढ़ेगा और return on capital for share holder भी इंप्रूव होगा। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे तो आप हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर आप हमारी ट्रेड्स को कॉपी करना चाहते हैं तो 299 का एडवांस पैकेज लीजिए, आपको सारी डिटेल में मिलेंगी। Please consult financial adviser. जय हिंद, जय भारत।